नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज जो मेरा वीडियो बनाने का पर्पज़ है, आपको मैं बता दूं कि मेरा जो मोबाइल है वह ख़राब हो चुका था और मैंने जो है अब ये नया मोबाइल लिया है। तो आज मैं एक छोटी सी वीडियो इसी के पर्पज़ से आज मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो जैसा कि मैंने पहले एक वीडियो अपलोड की थी कि जब मेरा मोबाइल ख़राब हुआ था, जो कि Samsung का ए फिफ्टी मोबाइल था मेरे पास, और उससे मैं वीडियो बनाता था, और उस मोबाइल की आईसी ब्लास्ट होने की वजह से उस आईसी ने जो है उस सारे बोर्ड को शॉर्ट कर दिया था। तो उसमें मिस्त्री ने भी मना कर दी थी, मतलब उसका कोई सॉल्यूशन नहीं था, और उसमें जो है बारह हज़ार रुपये का ख़र्चा बताया गया था। तो मैंने जो है अब ये नया मोबाइल लिया है, और नया मोबाइल कौन सा लिया है तो इसी के पर्पज़ में आज मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आज हम बात करेंगे, मैंने जो भी नया मोबाइल लिया है तो आज हम उसके प्राइस के बारे में भी बात करेंगे, और वे मोबाइल मैंने कब लिया था तो आज उसके बारे में भी हम बात करेंगे। आपको मैं बता दूं कि मैंने कौन सा मोबाइल लिया है। तो मैंने लिया है Samsung का ए तिहत्तर मॉडल है और फाइव जी मॉडल है ये। फाइव जी हालांकि अभी इंडिया में लॉन्च तो नहीं हुआ, पर जब भी इंडिया में फाइव जी नेटवर्क लॉन्च होगा तो ये जो है फाइव जी चलेगा। और ज़्यादातर ज़्यादातर मैं आपको बता दूं, अब जो है कंपनियां, मतलब कोई सी भी कंपनी हो तो अब जो है फाइव जी ही मॉडल लॉन्च कर रही है। तो आपको मैं इसका मोबाइल का बॉक्स दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं ये Samsung का जो है गलेक्सी ए तिहत्तर फाइव जी है। और मोबाइल आपको मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि उससे जो है मैं अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो इसके अगर मैं आपको प्राइस के बारे में बात करूँ तो ये ऑनलाइन जो था ये बयालीस हज़ार कुछ का था मोबाइल, और बयालीस हज़ार कुछ का ही मैंने लिया है। तो अभी आपको मैं इस मोबाइल का बिल दिखाना चाहूँगा, तो आप इसका बिल देख सकते हैं मोबाइल का। ये जो है मैंने मेरठ से ये मोबाइल ख़रीदा है, तो आप एक बार देख सकते हैं और आप बिल भी देख सकते हैं। ये जो मोबाइल मुझे पड़ा है इकतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का पड़ा है। और ये मैंने जो है जो Samsung का मेन शोरूम है मेरठ में, ये मोबाइल मैंने वहाँ से ख़रीदा है। तो अब इसके कैमरे वगैरह के बारे में बात कर लेते हैं। मैं वैसे आपको सबसे पहले मैं बता दूं, मैं लेने तो गया था Samsung का जो था ए तिरपन मॉडल था, वो इसी अप्रैल मंथ के एंड में लॉन्च हुआ था। और ये जो मॉडल है ए तिहत्तर फाइव जी, तो ये भी मॉडल अप्रैल में ही लॉन्च हुआ था। ये भी मतलब ए तिरपन और ए तिहत्तर, ये जो है दोनों मॉडल एक ही दिन लॉन्च हुए थे। तो लेने तो गया था मैं ए तिरपन, पर जब मुझे इसके कैमरे वगैरह पसंद आए तो मैंने सोचा क्यों ना यही लिया जाए। इसके अगर मैं कैमरे के बारे में आपसे बात करूँ तो इसका जो फ्रंट कैमरा है वह है बत्तीस मेगा पिक्सल का, और इसमें बैक कैमरा अगर मैं आपको उसके बारे में बात करूँ तो 108 मेगापिक्सल का इसमें मेन कैमरा है और 12 मेगापिक्सल का इसमें एक कैमरा है और पाँच पाँच के दो कैमरे हैं, अल्ट्रा वाइड है और एक फ्लैश है। फाइव जी इसका नेटवर्क है और दोनों सिम जो है नैनो लगते हैं। और मेमोरी कार्ड की अगर इसमें मैं बात करूँ तो मेमोरी कार्ड जो है इसमें वन टेराबाइट का लगता है, तो एक हज़ार जी बी तक मतलब ये सपोर्ट करता है। और इसकी अगर रैम के बारे में बात करूँ तो मैं इसकी रैम जो है आठ जी बी है और इसकी इनबिल्ड मेमोरी जो है एक सौ अट्ठाईस जी बी है। वैसे ये बारह एक सौ अट्ठाईस में भी था और बारह दो सौ छप्पन जी बी में भी था, पर मैंने जो है प्राइस को देखते हुए मैंने यही मोबाइल लिया, क्योंकि फिर उससे ऊपर तो मेरा बाहर बजट नहीं था, क्योंकि उसका प्राइस जो था फिर सैंतालीस हज़ार रुपये था और ये इकतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मुझे मोबाइल मोबाइल पड़ा है। और अब बात कर लेते हैं हम इसके बारे में मोबाइल के, जो जो इसके मोबाइल के साथ आया था। तो आपको मैं बता दूं, इस मोबाइल के साथ जो आया था सिर्फ जो सिम की ट्रे निकालने के लिए पिन होता है वो तो अक्सर सभी मोबाइलों के साथ आता है। तो आपको मैं बता दूं इसके साथ और क्या आया था। तो ये आप जो देख सकते हैं ये डाटा केबल आया था इस मोबाइल के साथ। ये जो है C to C data cable है, इन मतलब जो मोबाइल में भी लगेगा वे भी सी है और जो एडेप्टर में लगेगा उधर से भी ये सी है। तो इस डाटा का एक बेनिफिट है, अगर आपका मोबाइल चार्ज है, यानी कि मेरा मोबाइल चार्जर किसी दूसरे का मोबाइल डाउन है, तो उसमें जो है मैं अपने मोबाइल में लगा के और दूसरों के मोबाइल में इसको लगा के उसका मोबाइल जो है ऑन हो सकता है, चार्ज हो सकता है। मतलब मेरे में सौ परसेंट बैटरी है तो फिफ्टी परसेंट बैटरी मेरे में बच जाएगी और फिफ्टी उसके में हो जाएगी। तो इसका एक बेनिफिट है। और, और इससे हम कुछ डेटा भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो भी आपको मोबाइल में डेटा पड़ा हो। तो इसका एक बेनिफिट तो ये है। और इस मोबाइल के साथ यही सिर्फ डाटा केबल लीड आई है। अगर इसके एडेप्टर के बारे में मैं आपको बात करूँ तो इसका एडेप्टर जो है मुझे अलग से लेना पड़ा है। तो आप देख सकते हैं ये जो है 25 वाट का एडेप्टर है इसका। और इसके प्राइस के बारे में मैं आपको बताऊंगा ये एडेप्टर कितने का मुझे पड़ा है। 25 वाट का है ये, Samsung का U S B C type है। और अभी मैं आपको इसका भी बिल दिखाऊंगा क्योंकि ये भी मैंने उसी शोरूम से लिया था। तो एक बार आप इसका भी बिल देख सकते हैं। तो ये देख लो आप, तो जहाँ से मैंने मोबाइल ख़रीदा था और वहाँ से ही मैंने ये इसका एडेप्टर लिया है। तो आप इसका भी प्राइस देख सकते हैं। ये जो मुझे पड़ा है सोलह सौ निन्यानवे रुपये का इसका एडेप्टर एडेप्टर पड़ा है। तो आप देख सकते हैं एक बार।
तो इसकी खासियत तो बहुत है वैसे, और इसमें एक अगर मैं आपको बताऊँ तो अब के जो है Samsung वालों ने जो न्यू मॉडल लॉन्च किया है, जैसे कि मैं ये ए तिहत्तर मॉडल लाया हूँ और ए तिरपन मॉडल की भी अगर मैं आपको बात बताऊँ तो उसमें जो है जैसे कि three point five M M का जैक होता है, जो कि ईयरफोन का जैक होता है, तो उसमें जो है अब न्यू मॉडल जो है वे ख़त्म कर दिया गया है। तो टाइप सी में ही जो है, टाइप सी के जैक में ही तो उन्होंने जो है ईयरफोन का सिस्टम दे दिया है। तो अभी मैं आपको बताना चाहूँगा, तो मुझे जो है, मैं तो वीडियो शूट करता हूँ और मुझे जो है माइक लगा के, क्योंकि अगर मैं ब्लूटूथ से ऑडियो मैंने चेक की है तो ब्लूटूथ से इतनी ऑडियो साफ़ नहीं आती, तो मैंने जो है इसका अभी एक और मैं केबल दिखाना चाहूँगा और उसी केबल से मैंने माइक को जोड़ रखा है, तो माइक मैं हटा नहीं सकता, तो उसका जो भी है डब्बा वे मैं आपको दिखाना चाहूँगा और उसका भी बिल बन के अलग से आया है, तो अभी मैं आपको वे भी दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं U S B C handset handset jack adapter, तो ये आप देख सकते हैं इधर से जो है ये सी टाइप है और उधर से जो है three point five M M का इसमें जैक है, जो कि इसमें जो है ईयरफोन वगैरह की आप लीड लगा सकते हैं। तो मैं तो जो हूँ वैसे तो मैं ज़्यादा ब्लूटूथ जो ईयरफोन होती है, ब्लूटूथ ईयरफोन का यूज करता हूँ, तो ये तो मुझे इसलिए ख़रीदना पड़ा है क्योंकि मुझे जो है वीडियो बनाने में माइक की ज़रूरत पड़ती है, तो इसलिए मैंने ये ख़रीदा है। तो आपको मैं इसका भी प्राइस दिखाना चाहूँगा। तो ये भी मैंने उसी शोरूम से ख़रीदा है, तो आप देख सकते हैं ये भी सेम उसी शोरूम का बिल है। आपको इसका भी आपको प्राइस दिखाता हूँ मैं। तो इसका प्राइस जो है छः सौ निन्यानवे का ये मुझे सी टाइप का ये three point five M M का जैक पड़ा है। तो आपको मैं बता दूँ ये जो है ये जितने भी बिल बने हुए हैं, जी एस टी वगैरह सब कुछ टोटल मिला के ये बिल बने हुए हैं। तो अगर इसकी मैं टोटल कॉस्ट की बात करूँ तो ये जो है ये इकतालीस का मोबाइल और सोलह सौ का वे और पाँच सौ निन्यानवे का ये, सॉरी छः सौ निन्यानवे का ये, तो इसकी तो इसकी अगर टोटल कॉस्ट की बात करूँ तो ये जो है छियालीस हज़ार कुछ का जुगाड़ बैठ रहा है सारा। तो ये जो है मैंने अभी न्यू मोबाइल लिया और सारा सेटअप इसका मुझे ख़रीदना पड़ा है क्योंकि मेरा वीडियोग्राफी का काम है और चार्जर एडेप्टर जो है इसका ज़रूर मुझे ख़रीदना था। और ये जो है three point five M M का type C to three point five M M jack जो है ये भी मुझे ज़रूर ख़रीदना था क्योंकि इससे मेरा काम चल नहीं रहा था। और एक बात और बता दूँ, अब कुछ लोग जो है ये कहेंगे कि जब इतना महंगा मोबाइल लिया तो क्यों ना एक कैमरा ले लेता। असलियत में उसके पीछे भी एक मैं आपको कारण बता दूँ, मोबाइल जो है, मोबाइल से मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ क्योंकि अभी मेरा जो है चैनल वेरीफाई नहीं हुआ और आपको मैं बता दूँ, अगर चैनल से कुछ कमाई हो और चैनल का वेरिफिकेशन हो तो फिर तो लेने में कोई दिक्कत नहीं है। पर अभी जो है मैं इसी मोबाइल से शूट करता हूँ और इससे ही एडिट करता हूँ। मेरे पास कोई अभी सिस्टम तो है नहीं। और कैमरे की अगर मैं बात करूँ तो कैमरा फिर मुझे अस्सी हज़ार रुपये का तो कैमरा ही कैमरा चाहिए, जिसमें कैमरे की बॉडी बॉडी आएगी और फिर अस्सी हज़ार का ही उसमें लेंस चाहिए। तो वे तो मुझे एक लाख साठ हज़ार का कैमरा और लेंस ही पड़ गया। और उसका माइक जो इस फ़ोन से मैं बनाता हूँ वीडियो तो इसमें तो यही माइक काम कर जाता है तो उसका जो है माइक भी अलग से आएगा, बोया का माइक उसका अट्ठारह हज़ार रुपये का है तो वे बन गए एक लाख अठहत्तर हज़ार रुपये, और फिर उसका एक स्टैंड भी आएगा तीन चार हज़ार रुपये का, और उसके लिए एक मुझे कंप्यूटर सिस्टम भी चाहिए। तो इससे बढ़िया तो यो है मतलब अभी जैसा काम चल रहा है फ़ोन से ही वीडियो बना लेते हैं, और जब चैनल वेरिफिकेशन होगा और चैनल से कुछ इनकम आनी चालू हो जाएगी तो फिर उसके बाद हम सेटअप बढ़ाएंगे। तो इसीलिए मैंने एक ही बार मतलब एक ही बार मैंने ऐसा मॉडल ले लिया कि अब यो जो है मेरा चार साल मतलब काट जाएगा। तो मॉडल तो अच्छा है और इसके कुछ चलने के ऊपर बात है, जिससे कि मेरी यूट्यूब चल जाए, फिर उसके बाद जो है न्यू मोबाइल लेंगे। और कैमरा अब की बार जो है मैं मोबाइल जब मेरा चैनल वेरिफिकेशन हो जाएगा और चैनल से इनकम आनी चालू हो जाएगी तो मैं जो हूँ अब के कैमरा लूँगा। और अभी तो जो है मोबाइल से ही काम चल रहा है और इतना मोबाइल से काम चल रहा है तो इतना चलाते हैं और फिर कैमरा लेंगे और सेटअप भी बनाएंगे। और एक वीडियो मैंने जो है मंदिर का व्लॉग तो है नहीं वे वैसे वैसे ही मैं घूमने गया था तो मैंने एक वैसे ही दस बारह मिनट की एक छोटी सी वीडियो बना रखी है, तो आप इस कैमरे की और इस फ़ोन की क्वालिटी आप उस वीडियो में देख लेना। तो कैमरा क्वालिटी जो है इसकी मुझे इस मोबाइल की पसंद आई, तो बहुत ही तगड़ी क्वालिटी है। और आज जो मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो पहले तो यही वीडियो आएगी और जो मैंने वीडियो बना रखी है तो वे वीडियो जो है मैं इसके बाद अपलोड करूँगा। और इसकी कैमरा क्वालिटी मतलब अच्छी लगी मुझे। और इसमें बैक में तो 108 है और 32 का इसका फ्रंट है। और मोबाइल तो मुझे लेना ही था क्योंकि वीडियोग्राफी का काम है तो काम मेरा चल नहीं रहा था। और अब जो है कंटिन्यू वीडियो आया करेगी। और आपको मैं बता दूं, मैं वैसे लेने तो मॉडल Samsung का ही गया था, फिर कुछ मैंने सोचा एक मोबाइल मार्केट में एक नया भी आया हुआ है तो वन प्लस का मॉडल था वे नाइन नोट नाइन करके था कुछ, तो वे भी मोबाइल मैंने चेक किया और ये Samsung का ए तिहत्तर भी मैंने चेक किया। तो मोबाइल वन प्लस का जो था डिस्प्ले में मुझे कुछ सूट नहीं हुआ, तो फिर मैंने जो है यही मोबाइल ओके कर लिया, क्योंकि इसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी अच्छी है और कैमरा क्वालिटी भी। और अब जो है वीडियो कंटिन्यू आया करेगी। और आज का जो है हमारा वीडियो बनाने का पर्पज़ छोटा सा एक यही था। और वैसे जो भी मैं अब आगे वीडियो बनाऊंगा व्लॉग वगैरह, तो आप कैमरा क्वालिटी तो उनमें आप देख ही लेना। और एग्जांपल के लिए एक मैंने आठ दस मिनट की वीडियो शूट कर रखी है जो कि इसके बाद आएगी। और ये मोबाइल डेट वेट तो सब कुछ मैंने आपको बता ही दी। और इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। और जब नया व्लॉग आएगा तो आप देख लेना, व्लॉग तो है नहीं वैसे, वे वीडियो है तो आप देख लेना और इसकी कैमरा क्वालिटी आप देख कर बताना। तो मिलते हैं अब जा अगली वीडियो में, जब भी एक नई वीडियो डालेंगे तो एक वीडियो तो ये आएगी और उसके बाद एक वीडियो और आएगी और उसके बाद एक ब्लॉग आएगा। तो आ, मिलते हैं अब एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।